Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं नारियल पानी प्रेगनेंसी के दौरान पीना चाहिए या नहीं, नारियल पानी पीने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। कभी-कभी ये बड़े बोलते हैं कि नारियल पानी प्रेगनेंसी के दौरान पीने से बच्चे को नुकसान होता है, वो आपको अवॉइड करना चाहिए। और ज़रूरी यदि आप नारियल पानी पी रहे हैं तो कितना नारियल पानी पीना चाहिए और किस टाइम पे पीना चाहिए, क्योंकि टाइमिंग भी ज़रूरी है। यदि आप नारियल पानी गलत टाइम पे पी लेंगे, यानी कि दिन के कौन से टाइम पे पीना चाहिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गलत टाइमिंग की वजह से आपको फ़ायदे की जगह नुकसान ज़्यादा होगा। तो यदि आप नारियल पानी पी रहे हैं तो वो सही टाइम पे और सही तरीके से पी रहे हैं या नहीं, वो भी देखा जाता है। और दूसरा, नारियल पानी के साथ साथ क्या हम जो नारियल रहता है उसके अंदर की स्किन रहती है वो खा सकते हैं या नहीं, वो खाने से बच्चे को कोई नुकसान ही तो नहीं होगा। ये सारी चीज़ों का डिस्कशन इस video में हम कर रहे हैं, तो आखिर तक जुड़े रहेगा फ्रेंड। और video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। अभी तक Subscribe नहीं किया Garbh Guru को तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, नारियल पानी कब, कितना, कैसे ले जिससे आपको उसके सारे फायदे मिले और नुकसान बिल्कुल भी ना हो। सबसे पहले बात करते हैं नारियल पानी में ऐसी क्या चीज़ है जिससे उसके इतने सारे फायदे हैं, फायदे कितने क्या है वो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। नारियल पानी के अंदर क्या होता है वो पहले बात कर ले। उसके अंदर 94% तो वाटर ही है। यदि फैट की बात करें तो नहीं हुआ, 0% भी आप मान सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो उसकी खासियत है वो है उसका इलेक्ट्रोलाइट। उसके अंदर जो है वो आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करेगा, जिससे आपके पाँव में जो रात में सोते समय क्रैम्प्स होते हैं, पाँव में झुनझुनाहटी होती है वो कम होगी, आपको चक्कर आने की जो दिक्कत है वो कम होगी, आपको वहाँ पर जो नोजिया वोमिटिंग की कंप्लेन है वो कम होगी, हेडेक की दिक्कत नहीं रहेगी। तो इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करने के लिए नारियल पानी बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। उसके अंदर मैग्नीशियम है, क्लोराइड है, जो आपकी बॉडी में बाकी सारे जो विटामिन्स मिनरल्स आप ले रहे हैं उसका अच्छे से बैलेंस करने में हेल्प करेगा। नारियल पानी इस तरह से आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करता है कि यदि बहुत ज़्यादा गर्मी, अभी गर्मी आ रही है स्पेशली, तो गर्मियों में आपको जो पसीना ज़्यादा निकलता है और उसके चलते आपको कभी-कभी ब्लैकआउट हो जाता है या बहुत ज़्यादा प्यास लग जाती है। यदि आप डेली एक नारियल पानी पियेंगे तो बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस है वो कभी नहीं होगा। दूसरा, आपका बीपी भी मेंटेन रखेगा। तो यदि आपको बीपी की दिक्कत है प्रेगनेंसी के दौरान, या फिर आपको बीपी नहीं है लेकिन आप ये चाहते हैं कि आपको बीपी की दिक्कत ना हो, ब्लड प्रेशर आपका फ्लक्चुएट ना हो, ज़्यादा या कम ना हो जाए, तो आपको नारियल पानी डेली एक पीना चाहिए। ये आपके अंदर इन्फेक्शन प्रिवेंट भी करेगा। प्रेगनेंसी के दौरान बार-बार वाइट डिस्चार्ज की दिक्कत, नीचे के भाग में इन्फेक्शन की दिक-, दिक्कत बढ़ती है, तो ऐसे में यदि आप नारियल पानी पीते रहेंगे तो इन्फेक्शन से आपको प्रोटेक्ट भी करेगा। और यूटीआई, बार-बार यूरिन के लिए जाना, पूरी रात नहीं सो सकेंगे, तो जो यूरिन कंट्रोल है वो भी वो अच्छे से मेंटेन करेगा।
यदि आप नारियल पानी दिन में एक बार पी लेंगे तो एक नेचुरल डायलिसिस आपकी किडनी का होता रहेगा, तो जो एक्सेस यूरिन है वो आपको नहीं होगा। लेकिन हाँ, यदि आप टाइमिंग गलत रखेंगे नारियल पीने का तो ये यूरिन की दिक्कत है वो बढ़ जाएगी, जिसके चलते आपकी नींद अच्छे से नहीं होगी, आपको गैस एसिडिटी की दिक्कत ज़्यादा रहेगी, भूख नहीं लगेगी, ये सारी चीज़ें होगी। तो टाइमिंग तो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन यदि हाँ, आप डेली नारियल पानी अच्छे से पीते रहेंगे तो आपको यूरिन के लिए जो बार बार दिक्कत होती रहती है वो दिक्कत कम होगी आपको। दूसरा, आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी जैसे हमने आगे बताया आपकी हेल्प कर देता है, क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी अच्छी मात्रा में है, जिससे आपकी इम्यूनिटी मेंटेन रहेगी, अंदर बच्चे की इम्यूनिटी भी अच्छी रहेगी। जिससे यदि आपको किडनी स्टोन की दिक्कत है, कई बार प्रेगनेंसी के पहले जो किडनी स्टोन था और कभी-कभी प्रेगनेंसी के दौरान भी किडनी स्टोन डेवलप हो जाता है, तो ऐसे में यदि किडनी स्टोन है तो आपको किडनी स्टोन निकालने में भी हेल्प करेगा, और यदि आपको टेंडेंसी है तो किडनी स्टोन डेवलप होने की जो टेंडेंसी है उसको ब्रेक करने में भी नारियल पानी हेल्प करेगा आपको। दूसरे फायदे आपकी स्किन के लिए और हेयर के लिए है, यानी कि यदि नारियल पानी का डेली सेवन करेंगे तो आपके बाल और आपकी स्किन, आपकी त्वचा बहुत ही मुलायम रहेगी और निखरी निखरी रहेगी। इतने सारे फायदे आपके थे, लेकिन आपके बच्चे के फायदे इससे भी ज़्यादा है। हर एक लड़की का सपना होता है कि उसका बच्चा गोरा आए, उसकी स्किन अच्छी आए। तो यदि आप नारियल पानी डेली लेंगे तो आपके अंदर जो बच्चे का रंग है वो निखरा निखरा आएगा, उसकी जो स्किन है वो हेल्दी आएगी, क्योंकि आगे हमने जैसे बताया इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट है, विटामिन सी है और सारे जो न्यूट्रिएंट्स बैलेंस है वो आपके बच्चे की स्किन को बहुत ही हेल्दी रखने में हेल्प करता है। दूसरी चीज़, आपके अंदर जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, तरल पानी होता है, उसको मेंटेन करने में आपकी हेल्प करेगा। तो बच्चे का जो ग्रोथ होना चाहिए, उसको जो न्यूट्रिएंट्स मिलना चाहिए वो अच्छे से मिलता रहेगा। कभी-कभी हमने देखा है कि सातवें महीने के बाद स्पेशली पानी कम हो जाने की दिक्कत रहती है। आप कितना भी कुछ कर लो आपका एमनियोटिक फ्लूइड कम ही रहता है, और यदि बहुत ही ज़्यादा एमनियोटिक फ्लूइड कम होगा तो आपको अर्ली सीजर के लिए बोल देंगे, क्योंकि बच्चे का विकास वहाँ पे कम हो जाएगा, उसको न्यूट्रिशन अच्छे से नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर यदि इम्यूनिटी कम हो जाएगा तो अर्ली लेबर शुरू हो जाएगा, या फिर आपको अर्ली डिसीजन लेना पड़ेगा बच्चे को बाहर निकालने के लिए, क्योंकि अंदर बच्चे का विकास ही नहीं होगा तो बच्चे को खो देने तक के भी चांसेस हमने देखे हैं। तो ये सब ना हो, यानी कि आपका इम्यूनिटी फ्लूइड मेंटेन रहे, उसका बैलेंस रहे अंदर, उसके लिए आपको डेली एक नारियल पानी पी लेना चाहिए। और यदि आपको ये दिक्कत है कि आपका इम्यूनिटी फ्लूइड कम है, कितने भी दवा इंजेक्शन के बाद, प्रोटीन इंटेक के बाद भी नहीं बढ़ रहा है फ्लूइड, आपका बच्चेदानी का पानी नहीं बढ़ रहा है, तो आप नारियल पानी ट्राई करके देखें। डेली एक नारियल पानी ऐड करने से आपका इम्यूनिटी फ्लूइड लेवल बहुत ही अच्छे से बढ़ेगा और आपकी अर्ली सीजर की डेट यदि फिक्स होगी तो भी आपको डिले कर पाएंगे, अच्छे से नौ महीने निकल जाएंगे। तो आपका इम्यूनिटी फ्लूइड बैलेंस रखने में हेल्प करता है। दूसरा, ये आपके बच्चे के बालों के लिए भी अच्छा है, यदि आपके बाल रूखे रूखे हैं या फिर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है और आप चाहते हैं कि आपके बच्चे के बाल अच्छे हेल्दी आए, सॉफ्ट आए, तो नारियल पानी पियेंगे तो बच्चे के हेयर भी अच्छे होंगे। लेकिन ये सारे फायदे जो हमने आपको बताए वो आपको तभी जाके मिलेंगे जब आप डेली एक नारियल पानी, और वो भी अच्छे टाइम पे, जो टाइम पे पीने चाहिए वो टाइम पे पियेंगे तो। तो टाइम कौन सा रहेगा? टाइम रहेगा सुबह के 10 से 11 के बीच में। और वो क्यों 10 से 11 के बीच में क्यों आपको नारियल पानी पीना चाहिए? क्योंकि यदि आप अर्ली मॉर्निंग खाली पेट पे नारियल पानी पियेंगे तो आपको गैस एसिडिटी की दिक्कत होगी। मुझे 10 में से 5-6 लोग ये बोलते हैं कि मैं नारियल पानी नहीं पी सकूंगी क्योंकि मुझे नारियल पानी पीने से गैस की दिक्कत हो जाती है, मुझे अपचन की दिक्कत हो जाती है, मुझे नारियल पानी सूट नहीं करता। क्योंकि यहाँ पे यदि आपको नारियल पानी से दिक्कत होती है तो वहाँ पे टाइमिंग की ही गड़बड़ है। यदि आप भूखे पेट पियेंगे या फिर अर्ली मॉर्निंग में पियेंगे तो ये सारी दिक्कतें होगी। तो आपको नारियल पानी 10 से 11 के बीच में पियेंगे, आपको गैस की, अपचन की या फिर सूट ना हो ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। कभी-कभी लोग ये भी करते हैं कि शाम के टाइम पे नारियल पानी पीते हैं 4 बजे के आसपास या 6 बजे के आसपास, तो वो नहीं पीना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने जैसे आगे आपको बताया था ये किडनी को नेचुरल डायलिसिस का काम भी करेगा। यानी कि जब नारियल पानी पियेंगे उसके बाद पूरा दिन आपको वहाँ पर यूरिन जो है वो अच्छी मात्रा में आएगा। यूटीआई की दिक्कत नहीं इसलिए हम बोलते हैं क्योंकि यूरिन का फ्लो अच्छा कर देता है, सारे बैक्टीरिया वो वॉश कर देता है। आपके यूरिन में ऐसी शक्ति रहती है कि यदि माइनर इन्फेक्शन है, माइनर बैक्टीरिया है तो वो उसको वॉश आउट कर देता है, आपको इन्फेक्शन नहीं लगने देता, आपकी किडनी में ऊपर तक नहीं जाने देता वो इन्फेक्शन को। लेकिन यहाँ पर यदि आप शाम के टाइम पे पियेंगे तो यूरिन फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी और रात में आपकी नींद कंप्लीट नहीं होगी, रात में भी बार बार उठ उठ के आपको यूरिन के लिए जाना पड़ेगा क्योंकि आपके शाम के टाइम पे नारियल पानी पिया है। इसीलिए यदि आप सुबह में नारियल पानी पियेंगे तो पूरा दिन यूरिन भी अच्छे से आ जाएगा, रात में नींद भी अच्छी आएगी क्योंकि वहाँ पर यूरिन फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी आपकी। पूरे दिन अच्छे से यूरिन आपके क्लियर आउट हो गया है और उसमें वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इन्फेक्शन नहीं है। तो शाम के 4 बजे के आसपास भी आपको नहीं पीना चाहिए। तो यहाँ पे टाइमिंग हुआ सुबह के 10 से 11 के बीच में आप डेली का एक नारियल पियेंगे। ज़्यादा पीने से ज़्यादा फायदे नहीं है, कभी-कभी फायदे सुन के 2 भी पी लेते हैं, तो 2 नहीं पीना, डेली का एक ही फिक्स आपको रखना है। दूसरी चीज़, अंदर की स्किन खानी चाहिए या नहीं? कभी-कभी लोग ये बोलते हैं कि अंदर की स्किन खाने से आपका जो आवल है वो जल्दी मैच्योर हो जाएगा या फिर अर्ली डिलीवरी हो जाएगी। तो स्किन आपको कच्ची नहीं खानी, आप उसकी कोई कोकोनट की आप चटनी बना रहे हैं या फिर कुछ और ले रहे हैं तो इस तरह से खानी। तो इस तरह से सही से सही टाइमिंग पे सही मात्रा में नारियल पानी पियेंगे तो बहुत सारे फायदे हैं। हेल्दी प्रेगनेंसी रखने में बहुत ही अच्छे से ये काम करता है। इसमें से भी कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको coconut water के अलावा प्रेगनेंसी के दौरान भी कोई कंप्लेन हो तो भी आप हमें पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, या फिर हम Instagram पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। video अच्छा लगा तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना, और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.